सो हेलो दोस्तों, आज हम problem number 72 that is non overlapping intervals पे आने वाले हैं और लगभग हमारा ब्लाइंड 75 होने वाला है और आज सेवेंटी सेकेंड डे है, लगातार चल रहे हैं। तो क्वेश्चन पे आते हैं डायरेक्ट। क्वेश्चन कह रहा है कि non-overlapping intervals, इससे एक चीज़ याद आती है कि हमने Intervals जैसे ही और भी प्रॉब्लम्स किए थे पहले कभी, है ना। एग्जैक्टली वैसा ही है, इंसर्ट इंटरवल और मर्ज Intervals. तो अगर तुमने थोड़ा बहुत रिफ्रेशर चाहिए तो ये सेवनटीन एटीन देख लेना, तो ये इजी क्वेश्चन लगेगा तुम्हें। Non inter non overlapping exactly वैसा ही है, हमें उसमें इंसर्ट करना था और उसमें मर्ज करना था। यहाँ पे बस चेक करना है कि कौन सा इंटरवल हम हटाएं, ठीक है। हमें Intervals दे रखे हैं ये वन से लेके टू तक, टू से लेके थ्री, थ्री से लेके फोर और वन से लेके थ्री तक। तो हम कौन सा इंटरवल हटा दें इनमें से, मतलब नंबर ऑफ़ Intervals कितने हटाएं कि हमारा नॉन ओवरलैपिंग हो जाए। यानी जैसे लाइन बनाएंगे इनकी ना, तो वन कॉमा थ्री को अगर हम हटा देते हैं, एक ही को हटाने की ज़रूरत है, ठीक है, तो आउटपुट वन आ गया। तो ये पूछ रहे हैं कि कितने को हटाएं कि हमारा नॉन ओवरलैपिंग हो जाए, मतलब ओवरलैप ना हो किसी दो के बीच में। तो कोई ऐसा हटाएंगे ना जो सबसे ज़्यादा दिक्कत कर रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे इसका एक बार पहले तो मैं नोटबुक पे बना के दिखाता हूँ ये, फिर उसके बाद कोड समझते हैं।
सो मैं एक बार इनपुट लिख लेता हूँ, one two two three three four और वन थ्री। ऐसे क्वेश्चंस को विजुअलाइज करने का तरीका ये होता है कि हम बना के देखें। ये वन है, ये टू है, ये टू है, ये थ्री है, ठीक है, और मतलब टू और टू यही है, थ्री ये है, three and four, three and four, then the last one is one से लेके थ्री तक, यानी यहाँ से लेके यहाँ तक। तो अब देखो कितना इजी समझ में आ रहा है ना। इसका आउटपुट जो था वो क्या था, वन था, कि हमें एक ही को हटाना है और वो हटाने वाला एलिमेंट था ये वाला। इसको हटा दोगे तो कोई ओवरलैप नहीं करेगा, इनको ओवरलैप नहीं कहेंगे, ठीक है, ये जो पॉइंट से पॉइंट मिलते हैं, ठीक है। तो हम कैसे पता लगाएं कि क्या दिक्कत कर रहा है। असल में हमारे पास लेट से ये दो हैं, अगर one two, this is three and this is four, तो हमें पता कैसे चलेगा कि ये दोनों ओवरलैप नहीं कर रहे हैं। तो यहाँ पे आता है एंड प्रीवियस करके, मतलब ये प्रीवियस वैल्यू का एंड है, मतलब ये आगे वाली वैल्यू है तो इसकी प्रीवियस वैल्यू का एंड है, ये स्टार्ट प्रीवियस है ना, स्टार्ट प्रीवियस। तो अगर हम यहाँ पे कंसीडर करें तो इसका एंड अगर इसके स्टार्ट से पहले है, है ना, समझ में आया, मतलब तीन से पहले अगर दो है इसका मतलब ये ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, समझ में आया बात। और पहले या इक्वल टू भी कह सकते हैं, अगर दो पे दो है तो ये ओवरलैप नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर स्मॉलर देन इक्वल टू है तो फिर ये ओवरलैप नहीं कर रहे हैं। अगर ओवरलैप का केस कहाँ बनता है, जैसे इन दोनों के केस में देखोगे तो दो जो है इसका एंड पहले आ गया इससे, है ना। मतलब दो और एक में अंतर है ना। अगर आप इसको देखो वन, इस वाले का एंड जो है वो ग्रेटर देन निकला इससे, इसका मतलब ये ओवरलैप कर रहे हैं। तो हमें इस केस में क्या करना पड़ेगा कि जो मिनिमम वाला है उसी को रहने दो। तो हम चेक करेंगे कि दो और तीन में से मिनिमम कौन है, तो बोलेंगे दो मिनिमम है, है ना, तो उसको रहने दो, इसको हटा दो। और अब अपने आंसर में, आंसर को शुरू में जीरो रखेंगे और एक नंबर ऐड कर देंगे, तो इसका मतलब हमने ये ओवरलैपिंग दिखा, ठीक है। टॉकिंग अबाउट और क्या केसेस बन सकते हैं कि जैसे वन टू है, एक केस ऐसा हो सकता है कि यहाँ पे कहीं वन पॉइंट फाइव आ रहा हो और यहाँ थ्री जा रहा हो, है ना। तो तुम्हें पता है कि इनमें से कोई भी एक हटा दो, दिक्कत नहीं होती, है ना। मगर टेक्निकली अगर हम अपने एल्गोरिदम लगाएं, असल में तुम देखोगे अगर हम ऐसे सोचें कि इसको लगाएं या हटाएं, इसको लगाएं या हटाएं, हमारे पास दो ऑप्शन नज़र आएंगे हर किसी में, इसको लगाएं या हटाएं, इसको लगाएं या हटाएं, तो टू की पावर एन हो जाएगा अगर हम इनिशियली देखें तो, जब बिना कुछ करें। मगर यहाँ पे जब हम सॉर्ट के थ्रू करते हैं, सॉर्ट के लिए लॉग एन लगता है, मगर आइट्रेट करने के लिए एन लॉग एन हो जाएगा टाइम कॉम्प्लेक्सिटी, है ना। तो चेक करना है कि वन से टू के, वन से टू गया, टू जो है वो एंड है हमारा, क्या एंड जो है इससे, एंड जो है इससे छोटा या बराबर है? नहीं। तो मैं पूछ रहा हूँ क्या two smaller than, smaller than equal to है क्या वन पॉइंट फाइव? नहीं है, इसका मतलब ओवरलैप कर रहे हैं। तो हम क्या करेंगे इस केस में, इन दोनों में कंपेयर करेंगे टू और थ्री में, जो कि टू मिनिमम है, इसको भगा देंगे, ठीक है। ऐसा रास्ता चलते हैं, तो हम ऐसे करते जाएंगे, फिर नेक्स्ट वैल्यू के लिए चेक करेंगे। एक बार हमने इसको भगा दिया ना, तो अब ये है, अब इन दोनों में कंपेयर करेंगे, फिर आगे जाके value previous, previous and, and previous की वैल्यू चेंज करते रहेंगे और आगे बढ़ते रहेंगे। यही था कॉन्सेप्ट, और इसका कोड करते हैं, ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा।
तो देखो फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या करेंगे, Intervals को सॉर्ट कर देंगे, ठीक है। Intervals को सॉर्ट कर देंगे। क्यों करेंगे? सॉर्ट करने से क्या होगा, एक चीज़ हमें पता चल जाएगी कि लाइन वाइज कैसे लगे, ठीक है। सॉर्ट में इसमें क्या होता है कि स्टार्टिंग से जैसे ये है तो वन टू थ्री फोर ऐसे चलता है। अगर जैसे वन और वन मैच कर रहा है तो फिर पीछे से सॉर्ट होता है, तो टू पहले आ जाएगा, थ्री बाद में, ठीक है। स्टार्ट से सॉर्ट करते हैं, अगर स्टार्ट सेम है तो एंड से सॉर्ट करते हैं, ठीक है। तो पहले Intervals को क्या कर दिया, सॉर्ट कर दिया, फिर अपने आंसर को जीरो ले लेंगे, जो भी हमारा आंसर आएगा, है ना। एक आ, हमारा जो पहला वाला है ना, फर्स्ट वन इज़ दिस, तो वन कॉमा टू का एंड जो है इसको तो देखना पड़ेगा कि हमारा एंड क्या है, तो हम इसको ले लेते हैं एंड प्रीवियस, ठीक है, मतलब प्रीवियस का एंड जो होता है, ठीक है। ये हमारा क्या हो जाएगा इंटरवल में, Intervals का ज़ीरो का फर्स्ट वाला, है ना, मतलब ज़ीरो का ज़ीरो तो हमारा स्टार्ट होगा और ज़ीरो का फर्स्ट वाला एंड होगा। तो अब क्या करेंगे, for for start and in interval intervals कहाँ से, ज़ीरो तो हमने चेक कर लिया तो वन से आगे वाले, है ना, Python में ऐसे लेते हैं। अगर हमारा स्टार्ट जो है वो greater than equal to, equal to क्यों लेंगे, क्योंकि इक्वल टू वाली कंडीशन भी है, ठीक है, ओवरलैप की, ध्यान रखना, ठीक है। एंड प्रीवियस होता है, जो पिछले वाले का एंड है उससे स्टार्ट अगर ज़्यादा या बराबर होता है, बराबर भी चलेगा, ओवरलैपिंग के केस में बराबर वाला नहीं माना जाता है ना। तो हम क्या कर देंगे, अपना एंड प्रीवियस को किसके सेट कर देंगे, एंड से सेट कर देंगे, ये है ना एंड, तो इसके एंड से सेट कर देंगे, यानी ये दो तो बच गए ओवरलैप होने से। थोड़ा दिमाग में विजुअलाइज हो पा रहा है, मतलब अगर दूसरे वाले का स्टार्ट जो है वो greater than equal to end previous से, तो इसका मतलब एंड प्रीवियस जो हो जाएगा वो नए वाले का एंड हो जाएगा, है ना। तो ये दोनों तो ओवरलैप नहीं हो पाए। मान लो अगर ओवरलैप हो जाते तो तब क्या करना था, हम फर्स्ट ऑफ ऑल अपने आंसर को बढ़ाएंगे कि हाँ चलो एक को तो हटाना पड़ेगा, किसको हटाएं, जो हमारा एंड प्रीवियस है ना, एंड प्रीवियस, इसको हम मिनिमम ऑफ रख देंगे, ठीक है, मतलब जो भी मिनिमम है एंड में से और एंड प्रीवियस में से। क्यों रखेंगे कि मैक्सिमम वाला तो आगे भी जाके ओवरलैप हो सकता है, है ना, तो हम उसको हटा देंगे ना, मतलब मिनिमम वाला end previous equal to minimum of end और एंड प्रीवियस, है ना। तो मतलब जो भी मिनिमम रहेगा उन दोनों में से उसको हटा देंगे, तो आगे वाले को चेक करने के लिए, ठीक है। और हम अपने इसको क्या कर देंगे, फाइनली ये लूप जब हो जाएगा तो रिटर्न कर देंगे आंसर को, ठीक है। तो बस यही था, इसको रन करते हैं, एक्सेप्ट हो रहा है, वैसे सबमिट करके देखता हूँ। तो ठीक है, है ना, एक्सेप्ट हो रहा है, सक्सेस आ रहा है। तो यही था कोड भाई, होप तुम्हें समझ में आया होगा, और ऐसे ही फॉलो करना blind75 को। मिलते हैं अगली वीडियो में।
ओके।